बॉलीवुड सिंगर NEHA KAKKAR, जो कि अपनी शादी के बाद एक बार फिर से सोशल मीडिया पर तहलका मचाने आ चुकी हैं। जी हाँ, आपको बता दें कि किस तरह से आज पूरा दिन सोशल मीडिया पर यही छाया रहा कि आज NEHA KAKKAR ने अपने बेबी बम को फ्लॉन्ट किया है। जी हाँ, NEHA KAKKAR की हाल ही में शादी हुई थी, उनके अक्टूबर मंथ में उनकी शादी हुई थी और किस तरह से उन्होंने काफ़ी जल्दी जल्दी अपनी शादी भी कर ली थी और वो हनीमून पर भी चली गई और हनीमून से आने के बाद उन्होंने सोशल मीडिया पर एक फ़ोटो को भी पोस्ट किया है जिसमें वो अपने बेबी बम को फ्लॉन्ट करते हुए नजर आ रही हैं। और आपको बता दें कि किस तरह से इस बात को कंफर्म भी किया है उन्होंने, जो इंस्टाग्राम पर अपनी जो फ़ोटो पोस्ट की जिसमें लिखा है कि ख्याल रखा कर, जिस पर जो उनके हस्बैंड है रोहनप्रीत सिंह, उन्होंने भी लिखा था कि अब तो कुछ ज़्यादा ही ख्याल रखना पड़ेगा। और इसी के बाद इस बात की जो कंफर्मेशन है कि वो प्रेग्नेंट है, टोनी कक्कड़ जो NEHA KAKKAR के भाई हैं, उन्होंने आ, कहा कि मैं अब मामा बन जाऊंगा। जी हाँ, लेकिन आपको बता दें कि किस तरह से आ, जो ये बातें सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं, उसके बाद NEHA KAKKAR ट्रॉल भी हो रही हैं सोशल मीडिया पर अपनी प्रेगनेंसी को लेकर। जी हाँ, आपको बता दें कि किस तरह से जब उन्होंने अपना बेबी बम फ्लॉन्ट किया, उसके बाद सोशल मीडिया पर तो जैसे खलबली सी मच गई कि आखिरकार इतनी जल्दी कैसे। सो, सबसे पहले तो आपको ये बता दें कि आ, लोगों की जो राय है, आखिर सोशल मीडिया पर जो लोग ट्रोल कर रहे हैं, जो बातें कह रहे हैं, ये एक तरह से आ, लोग ट्रोल कर रहे हैं NEHA KAKKAR को, बट हमारे चैनल में हमारा कुछ ऐसा उनको ट्रोल करने का कोई इरादा नहीं है। हम जनरली बस एक सोशल मीडिया पर जो लोग बोल रहे हैं उसको आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिरकार लोग क्या बोलना चाह रहे हैं। एक यूज़र हैं जिन्होंने उनकी जो पिक्चर है जिस पे वो बेबी बम को फ्लॉन्ट कर रही हैं, उस पर वो लिखते हैं, by the way it's not possible to get a big baby bump in one to two months. It could be possible this is a prank और she would be pregnant before marriage, but everything apart, may God bless you and be blessed with the princess. Love you Nehu didi and Rohu Veer. So ये एक यूज़र है जिन्होंने लिखा कि ये पॉसिबल नहीं है कि एक से दो मंथ में जो बेबी बम्प है इतना आ जाना। प्लस में उन्होंने ये भी कहा है कि ये या तो प्रैंक भी हो सकता है या ये कोई मजाक हो सकता है, और ये भी हो सकता है कि मैरिज से पहले ही प्रेग्नेंट हो गई हैं, ऐसा ये इन, इन, इन यूज़र का कहना है। और बट उन्होंने कहा है कि आ, सब छोड़कर सबसे पहले ये बात है कि गॉड ब्लेस you और be blessed with the princess, love you Nehu didi. तो उन्होंने एक तरह से उनको लव you भी बोला है और किस तरह से उन्होंने गॉड ब्लेस you भी बोला है, प्रेज भी किया है। एक और यूज़र है जिन्होंने लिखा है still you can't beat Pandya. तो पांड्या समझ सकते हैं still you can't beat Pandya. और एक और यूज़र जो लिखते हैं एट जी स्पीड, मतलब एट जी, अभी फोर जी चल रहा है हमारे इंडिया में, तो एट जी स्पीड उन्होंने इस बात को बोला है। और कुछ यूज़र ने ऐसे लिखा कि बहुत तेज़। सो, और एक और यूज़र हैं जिन्होंने कहा है कि हनीमून में ओवर टाइम किया होगा दोनों ने। तो कुछ इस तरह की कुछ चीज़ें, कुछ बातें हैं जो कि लोग बोलते हैं, लेकिन लोग खुश भी हैं कि आखिरकार जिनकी शादी NEHA KAKKar की एक तरह से NEHUPREET की जो शादी है वो इतनी चर्चित रही थी सोशल मीडिया पर, अब उनकी जो बेबी बम जो उन्होंने फ्लॉन्ट किया है वो भी उनका सोशल मीडिया पर आज पूरा दिन रहा है, पूरा दिन उनका एक तरह से चर्चित रहा है। काफ़ी ज़्यादा उनकी फ़ोटो ये चर्चा में रही है। इसी के साथ आपको ये भी बता दें कि आखिरकार कुछ टीवी के कुछ ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने इस पर अपना प्यार जताया है। जी हाँ, सबसे पहले अगर हम बात करें तो उर्वशी रौतेला, जो कि उनकी शादी में भी दिखी थी, और उन्होंने भी लिखा है, Here's a toast to the beautiful mother and to hubby. May they be blessed with a cute baby like no one other. Other congratulations to both of, both of you. एक और टीवी एक्टर जय भानुशाली जिन्होंने कमेंट किया है, कॉन्ग्रेचुलेशंस नेहा एंड रोहन। करिश्मा तन्ना ने भी कमेंट किया है, उन्होंने अपना प्यार बरसाया है, मॉम जो है बनने वाली है NEHA KAKKar, उन्होंने लिखा है congratulations Neha followed by heart emoticon, मतलब उन, उन्होंने एक दिल की, एक हार्ट की इमोजी शेयर भी की है। सो, कई ऐसे टीवी एक्टर हैं जिन्होंने इनके इस फोटो पर रिएक्ट किया है और उन्हें कॉन्ग्रेचुलेशंस भेजा है कि किस तरह से आ, वो दोनों खुश रहें और अपने, वो अपने नए बच्चे का welcome करें क्योंकि इनका फर्स्ट चाइल्ड है। आप क्या कहना चाहेंगे हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी अपडेट्स के लिए।